पहलूओं में से एक छोटा से पहलू होता है, बाकी बहुत सारे होते हैं, अगर आज हिंदुस्तान में गरीब व्यक्ति को पांच लाख रुपिय तक इलाज के सुविधा सरकार देती है, वो आईश्मान भारत योजना, अभी तो सौदीन नहीं हुए है, करीब छे साथ लिया है, इतनी बड़ी मौत्रा में लोग अपने तीन चीन चार चार साल से बीमारी जेल रहे हो, और आज अगर उसको मुक्ति मिलती हो, तो मैं उसे कैसे असफ़र मान सकता हूँ, मेरे लिए तो सबसे बड़ा संतोष का विशह है, दुनिया आज क्लाइमेट चेंग, ग्ल देशों में हमारी गिंती होती हो, उस देश को 2018 में उनाइटे नेशन्स अगर चेंपियन ऑफ अर्थ है वोड़ दे करके, एनवार्मेंट की प्रोटेक्शन का लीडर के रुप में देखे, तो इससे बड़ा गर्व क्या हो सकता है, हमारा देश आजाद हो इतने साल हुए, अठारा हजार गाओं ऐसे थे जब मैं आया, बिजली नहीं थी, इसी 2018 में सभी गाओं में बिजली पहुचने का काम पूरा हुआ, ये सफलता नहीं है तो और क्या है, स्पोर्ट का ख्षेतर देखिए, दो हजार अठारा में जो स्पोर्ट हुए, इन स्पोर्ट में भारत क बच्चों ने बहुत कमाल किया है, नंबर अप मेडल्स भी ज़्यादा आये हैं, और टियर टू, टियर थी सिटी, इवन गाओं के बच्चे, गरीब परिवार के बच्चे, आजदेश का नाम रोसन कर रहे हैं, पैरा अथलेट्स के मैं भी भारत के बच्चों ने बहुत ब रेकॉर्ड होता है, वज्यानिकों काम देखिए, बंपर क्रॉप, दोजार अठारा में बंपर क्रॉप हुआ है, ये भी अपने आप में है, यने कोई भी ख्षेतर देख लीजिए, भारत अनेक प्रगती की उचाईयों को पार करता चला गया है, पुराने सारे रेकॉर्ड तोड़ता गया है, और इस अरत में मैं देखूं, तो दोजार का अठारा का सवाव भारत के लिए भावती उजवल सवाव समय रहा है, वो तुम्हें मानती हो, लेकिन मैं चुनावी असफलता के बारे में कह रही थी, चुनाव को लेकर पांच राज्य में चुनाव हारी है बीजेपी और आप रधान मंत्री हैं बीजेपी सरकार की, एंडिये सरकार की, तो क्या आप इसे एक हार नहीं मानते हैं, इसे असफलता नहीं मानते हैं? पहली बात है, तेलंगणा और मिजवरम, वहां भारतिय जनता पार्टी सत्ता पर आएगी, ऐसी बात ना कोई सोचता था, ना कोई कहता था, ना बीजेपी कहती थी, जिन तीन राज्यों की आप चर्चा कर रही हैं, चत्रीस गड़ में साफ साफ नतीजा आया, जिसमें भारतिय जनता पार्टी का पराजय हुआ, लेकिन दो राज्यों में हंग एसेंबली बनी हैं, दूसरी बात है, कि 15 साल की एंटी इंकमन्सी को ले करके, हमारे लोग मैद में थे, और स्वाभाविक हैं,